Types of unemployment. Dear students, आज हम Unemployment के टाइप्स पर बात करेंगे। मेनली हम अनएम्प्लॉयमेंट्स को दो तरह से देख सकते हैं, नेचुरल Unemployment, और ये नेचुरल Unemployment इसके दो कंपोनेंट्स हैं, फ्रिक्शनल Unemployment और स्ट्रक्चरल Unemployment. और दूसरी जो मेजर टाइप है जिस पर हम आज बात करेंगे वो है cyclical unemployment. Modern market economies में हमेशा Unemployment रहती है, कभी भी ये ज़ीरो नहीं हो सकती। इसकी वजह ये है कि फ्रिक्शनल Unemployment और स्ट्रक्चरल Unemployment जो हैं ये ग्रोइंग इकोनॉमीज़ में हमेशा मौजूद रहती हैं और ये कभी भी ज़ीरो नहीं होती। और जब कोई भी इकोनॉमी अपनी नेचुरल Unemployment रेट पर होती है तो हम कहते हैं कि ये फुल एम्प्लॉयमेंट लेवल है, और उस एम्प्लॉयमेंट लेवल पर जो आउटपुट होती है उसको हम full employment level of output कहते हैं। सो, हम डिटेल में बात करेंगे कि फ्रिक्शनल Unemployment क्या होती है, उसके कॉजेज़ क्या हैं, उसकी डेफिनेशन क्या है, और इसी तरह से स्ट्रक्चरल Unemployment पर हम डिटेल से बात करते हैं। फ्रिक्शनल Unemployment जो है ये किसी भी ग्रोइंग इकोनॉमी का हम कह सकते हैं कि ये एक तरह से इसका पॉजिटिव इंडिकेटर है कि ग्रोइंग इकोनॉमीज़ में नई जॉब्स पैदा हो रही होती हैं और कुछ पुरानी जॉब्स ख़त्म हो रही होती हैं, और लोग बेहतर जॉब की तलाश में एक जॉब को छोड़ रहे होते हैं और किसी दूसरी जॉब की तलाश कर रहे होते हैं। तो ये जो ट्रांजिशनल पीरियड है जिसमें एक वर्कर एक जॉब को क्विट कर रहा है और किसी दूसरी जॉब को तलाश कर रहा है, इस ट्रांजिशनल पीरियड में वो अनएम्प्लॉयड होता है और ये हमेशा रहता है। इसलिए कि इकोनॉमीज़ में ना तो वर्कर आइडेंटिकल हैं और ना ही जॉब्स आइडेंटिकल हैं। इनकी हेट्रोजेनाइटी की वजह से कि ये इनकी कैरेक्टरिस्टिक डिफरेंट होते हैं। वर्कर्स अपनी एजुकेशन के एतबार से, अपनी स्किल के एतबार से, अपने वर्किंग हैबिट्स के एतबार से, ओके, अपने कमिटमेंट के एतबार से और कई सारे हवालों से उनमें फ़र्क होता है। अपनी जियोग्राफी के एतबार से भी उनमें फ़र्क होता है। इसी तरह जॉब्स की भी रिक्वायरमेंट डिफरेंट होती हैं। जॉब्स की skill requirement, experience requirement, working conditions, level of commitment और सैलरी वगैरह, ये ये ऑब्वियसली डिफरेंट होती हैं। तो इस हेट्रोजेनाइटी की वजह से ये जो सर्च का प्रोसेस है, सर्च के प्रोसेस से मुराद ये है कि वर्कर्स अपने लिए सूटेबल जॉब को तलाश कर रहे होते हैं।
और फर्म जो हैं वो अपने लिए सूटेबल एम्प्लॉयज़ को तलाश कर रही होती हैं। तो ये चूँकि हेट्रोजेनाइटी है, हर कोई मैच करना चाह रहा है, वर्कर चाह रहे होते हैं कि ज़्यादा से बेहतर से बेहतर हमें जॉब मिले, उनकी जो भी रिक्वायरमेंट है उनकी स्किल के एतबार से, पे के एतबार से, और इसी तरह फर्म्स की ये ख्वाहिश होती है। तो ये हेट्रोजेनाइटी की वजह से ये जो सर्च प्रोसेस है, it is not very easy, sometimes it takes a very significant time period. तो इस सर्च प्रोसेस के दौरान जो अनएम्प्लॉयड है पर्सन, उसको हम कहते हैं फ्रिक्शनल Unemployment. और ये आजकल की मॉडर्न इकोनॉमीज़, मार्केट इकोनॉमीज़ का एक कॉमन फीचर है। ये हर डेवलप्ड इकोनॉमी में और डेवलपिंग इकोनॉमी में और ख़ास तौर पर डेवलप्ड इकोनॉमीज़ में ये फ्रिक्शनल Unemployment हमेशा मौजूद रहती है। सेकंड नेचुरल Unemployment का जो कंपोनेंट है वो है स्ट्रक्चरल Unemployment. स्ट्रक्चरल Unemployment से मुराद ये है कि ये जो सर्च हमने अभी जो बात की फ्रिक्शनल Unemployment, तो वो यूजुअली बहुत लंबे अरसे के लिए नहीं होती, लेकिन हर वक्त इकोनॉमी में लंबे अरसे के लिए भी कुछ लोग बेरोज़गार होते हैं और वो ज़ाहिर है उस बेरोज़गारी को, उस Unemployment को हम ये नहीं कह सकते कि ये फ्रिक्शनल Unemployment है। उसकी रीज़न्स डिफरेंट होती हैं। उनकी रीज़न्स में पहली जो रीज़न तो ये है कि लैक ऑफ स्किल्स, कि इकोनॉमी में कुछ लोग ऐसे होते हैं जिनकी एजुकेशन, जिनकी स्किल का लेवल कम होता है और उन्हें कभी भी कोई परमानेंट और डिज़ायरेबल जॉब उन्हें नहीं मिलती। उन्हें अगर जॉब मिलती भी है तो थोड़े से अरसे के लिए मिलती है और सैलरी भी कम होती है और वो अक्सर जल्द ख़त्म भी हो जाती है। तो उन्हें फिर दोबारा बेरोज़गारी का सामना करना पड़ता है और समटाइम्स ये जो स्पेल है बेरोज़गारी का, ये काफ़ी लंबे अरसे तक चलता है। और दूसरी जो मोस्ट इम्पॉर्टेंट रीज़न है वो ये है कि किसी भी ग्रोइंग इकोनॉमी में कुछ इंडस्ट्रीज़ जो हैं वो श्रिंक कर रही होती हैं और कुछ इंडस्ट्रीज़ जो हैं वो ग्रो कर रही होती हैं। तो श्रिंकिंग इंडस्ट्रीज़ में लोग बेरोज़गार हो रहे होते हैं, ग्रोइंग इंडस्ट्रीज़ में जॉब्स अपॉर्चुनिटी मौजूद होती हैं। लेकिन ये जो मूवमेंट है श्रिंक इंडस्ट्रीज़ से लोग जब निकलते हैं और ग्रोइंग इंडस्ट्री में जॉब तलाश करते हैं तो ज़ाहिर है नई जॉब, नई इंडस्ट्री के लिए उन्हें अपने आप को रीस्किल करना पड़ता है, नया हुनर सीखना पड़ता है। तो इसमें काफ़ी टाइम, ट्रेनिंग, एजुकेशन ये चीज़ें इन्वॉल्व होती हैं, इसलिए ये लोग काफ़ी लंबे अरसे के लिए बेरोज़गार रहते हैं। इसकी जो एग्ज़ाम्पल हम ले सकते हैं पाकिस्तान के हवाले से कि फ़ॉर एग्ज़ाम्पल पाकिस्तान में आप जानते हैं कि पहले प्रिंट मीडिया बहुत इम्पॉर्टेंट था, बहुत डोमिनेट था, उसकी जगह इलेक्ट्रॉनिक मीडिया आ गया, तो प्रिंट मीडिया श्रिंक हो गया, इलेक्ट्रॉनिक मीडिया ग्रो कर गया। तो प्रिंट मीडिया के लोगों ने अब इलेक्ट्रॉनिक मीडिया में जॉब तलाश करना शुरू कर दी।
इलेक्ट्रॉनिक मीडिया के बाद अब मॉडर्न आप देख रहे हैं कि सोशल मीडिया ग्रो कर रहा है। तो ये जो ट्रांजिशन है प्रिंट से इलेक्ट्रॉनिक और फिर सोशल मीडिया की जानिब, तो इसमें लोग एक इंडस्ट्री को छोड़ रहे हैं, वो श्रिंक कर रही है और किसी दूसरी ग्रोइंग इंडस्ट्री में से अपने आप को एसोसिएट कर रहे हैं। तो इस इस ट्रांजिशनल इस फेज़ में वो जो बेरोज़गार हैं उसको हम कहते हैं स्ट्रक्चरल Unemployment. इसी तरह एक और एग्जांपल आप देख सकते हैं कि पाकिस्तान में पहले लैंडलाइन जो फ़ोन थे वो बहुत एस्टेब्लिश इंडस्ट्री थी, पीटीसीएल का बहुत नाम था, लेकिन वक्त के साथ साथ अब मोबाइल इंडस्ट्री ने उसकी जगह ले ली है और पीटीसीएल जो इंडस्ट्री है वो बहुत श्रिंक हो गई है। ये दोनों जो मिलके हैं स्ट्रक्चरल और फ्रिक्शनल, इनके मजमूए को हम कहते हैं नेचुरल रेट ऑफ Unemployment. अब तीस दूसरी जो टाइप है सिक्लिकल Unemployment, ये क्या है? किसी भी पर्टिकुलर पॉइंट इन टाइम में इकोनॉमी में जो एक्चुअल Unemployment है उसका और नेचुरल रेट ऑफ Unemployment का जो डिफरेंस है उसको हम कहते हैं सिक्लिकल Unemployment. यू जो है ये आपके पास एक्चुअल Unemployment रेट है और यू बार हम नेचुरल रेट ऑफ Unemployment को डिनोट कर रहे हैं यू बार से। तो इसका जो डिफरेंस है this is called cyclical unemployment. इसकी कॉजेज़ क्या हैं? इसकी कॉजेज़ में मेन कॉज तो ये है कि बिजनेस साइकिल के कॉन्सेप्ट से आप फेमिलियर हैं कि बिजनेस साइकिल में इकोनॉमी फ्लक्चुएट करती है। जब रिसेशन होता है तो डिमांड कम हो जाती है, उससे आउटपुट कम हो जाती है और उससे Unemployment बढ़ जाती है। और जब बूम होता है तो इसके अपोजिट सूरत हाल होती है, डिमांड ज़्यादा होती है और Unemployment कम हो जाती है। तो ये बिजनेस साइकिल की फ्लक्चुएशंस की वजह से ये सिक्लिकल Unemployment पैदा होती है। और इसमें मेन रीज़न जैसे मैंने अभी अब आपको बताया कि डेफिशिएंसी ऑफ डिमांड है। और ये एक तरह से सबसे ज़्यादा प्रॉब्लमेटिक Unemployment है। प्रॉब्लमेटिक इस सेंस में कि फ्रिक्शनल Unemployment में लोग बेरोज़गार हैं, लेकिन वो बड़े शॉर्ट पीरियड के लिए यूजुअली होते हैं और वो बेहतर जॉब की तलाश में उन्होंने एक जॉब को छोड़ा होता है, तो वो इतनी प्रॉब्लमेटिक नहीं है। स्ट्रक्चरल Unemployment भी इतनी प्रॉब्लमेटिक नहीं है। उसकी वजह ये है कि लोगों को जो बेरोज़गार हैं उन्हें मालूम है कि अगर हम अपने आप को नई रिक्वायरमेंट के मुताबिक रीस्किल कर लें तो हमें जॉब मिल जाएगी। जबकि सिक्लिकल Unemployment का प्रॉब्लम ये है कि इसमें लोगों को इसलिए वो बेरोज़गार हैं कि उनकी प्रोडक्ट की डिमांड नहीं है।
तो जो अनएम्प्लॉयड वर्कर है उसके करने के लिए कोई काम नहीं, उसने जस्ट इंतज़ार करना है कि मार्केट में डिमांड हो और उसके लिए जॉब अपॉर्चुनिटीज़ पैदा हो। इस सेंस में ये रिलेटिवली ज़्यादा प्रॉब्लमेटिक Unemployment है। Thank you.